बिल्कुल, चलिए अब वक्त है कमोडिटी मार्केट का अपडेट जानने का और अगले 10 मिनटों में हम आपको बताएंगे एग्री नॉन एग्री कमोडिटीज से जुड़ी बड़ी खबरें और उस पर रणनीति क्या होनी चाहिए ये भी हम आपके सामने रखेंगे। और कुछ ही देर में हमारे साथ एक्सपर्ट भी शामिल होंगे जिनसे कि हम समझेंगे कि कमोडिटी मार्केट में शुरुआती रणनीति क्या होनी चाहिए। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं एग्री मार्केट की 10 बड़ी खबरों के साथ और सबसे पहले जीरा यानी कि कमिंस, इस पर बात करते हैं। अप्रैल वायदा 30,400 के करीब, कीमतों पर दबाव है आज यहाँ पर। धनिया की बात करें तो यहाँ पर भी लगातार बिकवाली का दबाव देखने को मिल रहा है। 7,640 रुपए के पास धनिया में ट्रेड हुआ। हल्दी की बात करें तो 17,500 रुपए के ऊपर हल्की कमजोरी के साथ यहाँ पर भी कारोबार हुआ। ग्वारगम और ग्वारसीड यहाँ पर हल्की तेजी देखने को मिली। ग्वारगम में 10,000 रुपए के ऊपर कीमतों में हल्की तेजी दिखी। ग्वारसीड की बात करें तो दायरे में यहाँ पर भी कारोबार हुआ और अप्रैल वायदा 5,880 के करीब ट्रेड हो रहा था। कैस्टर की बात करें तो अप्रैल वायदा 6,000 रुपए के नीचे, निचले स्तरों से हल्की खरीदारी भी थी यहाँ पर। अब बात करते हैं सनफ्लावर ऑयल की तो ये 875 रुपए के करीब है और ऊपरी स्तरों से मुनाफा वसूली देखने को मिल रही है। कॉटन केक अप्रैल वायदा 2660 के रुपए के करीब, निचले स्तरों से यहाँ पर भी खरीदारी है। कपास में बिकवाली बढ़ी और अब 1560 के ऊपर कपास कारोबार कर रहा है। वहीं मेंथा ऑयल में भी दायरे में एक रेंज में कारोबार हो रहा है, 930 रुपए के करीब मेंथा ऑयल में ट्रेड हो रहा है। तो ये हैं एग्री मार्केट से जुड़ी 10 बड़ी खबरें। आगे हम नॉन एग्री कमोडिटीज पर भी बात करेंगे, लेकिन उसके पहले थोड़ा यहाँ पर चर्चा कर लेते हैं कि एग्री कमोडिटीज में आज क्या करें। और हमारे साथ एक्सपर्ट शामिल हैं tradebulls securities से Bhavik Patel हमारे साथ मौजूद हैं। Sir Bhavik ji, thank you so much ET Now Swadesh को समय देने के लिए। तो सबसे पहले तो जीरे पे अपनी राय दीजिए। अभी भी आ, आ, कमजोरी बनी हुई है यहाँ पर और आ, कीमतों पर दबाव देखने को मिल रहा है। आवक बढ़ने की बात हो रही है जिसके चलते कीमतों पर दबाव है। क्या ट्रेड लेना चाहिए यहाँ पर जीरे में? क्या और करेक्शन देख रहे हैं आप प्राइसेस में?
गुड मॉर्निंग पूजा जी। अ, देखिए अभी अराइवल के सीजन है और अगर अराइवल देखें तो काफ़ी अच्छा है। इनफैक्ट जैसे आपने बताया इस पर जो प्रोडक्शन है, एस्टिमेट है, वो बहुत ज़्यादा है, तो उसकी वजह से ज़्यादा अ, बड़ी तेज़ी तो इसमें दिख नहीं रही है। बट हाँ, मुझे लग रहा है कि ट्वेंटी थ्री से ट्वेंटी ट्वेंटी थाउजेंड का एक जो सपोर्ट जोन है वो बन चुका है, तो यहाँ से अभी बहुत ज़्यादा दबाव नहीं लग रहा है, बट यहाँ से बहुत ऊपर भी नहीं लग रहा है। बट ओवरऑल अभी भी दो तीन दिन से देखें तो ट्वेंटी थ्री थाउजेंड का जो लेवल है वो ब्रेक नहीं कर पा रहा है। तो करंट मार्केट प्राइस से ही मैं रिकमेंड करूंगा बाय के लिए। ऊपर का टारगेट भी छोटा रहेगा चौबीस हजार का और स्टॉप लॉस रहेगा twenty two thousand seven hundred का। तो करंट मार्केट प्राइस से जीरा में बाय कर सकते हैं।
हाँ।
चलिए एक छोटी सी तकनीकी दिक्कत आ गई थी यहाँ पर, लेकिन वापस से शुरुआत कर लेते हैं चर्चा का, और हमारे साथ Bhavik Patel जी बने हुए हैं। भाविक जी, जीरा पर तो आपकी राय मिली, अब धनिया की बात करते हैं। और कोरिएंडर में हम देख रहे हैं कि बिकवाली हावी है, कल भी एक परसेंट की यहाँ पर वीकनेस देखने को मिली। किसानों और कारोबारियों के पास अब स्टॉक मजबूत है, तो ऐसे में अब आगे यहाँ से धनिया की चाल आप कैसे देख रहे हैं? कमजोरी यहाँ पर भी हावी रहेगी आगे भी?
अ, जी कमजोरी रहेगी बट कुछ ही रहेगी, क्योंकि इस बार ओवरऑल भी अगर देखें तो क्रॉप जो है वो कम ही है अभी तो फिलहाल। अराइवल का प्रेशर आ रहा है और अच्छा खासी हमने रैली भी देखी थी, तो हल्की प्रॉफिट बुकिंग नफा वसूली देखने को मिल रही है। तो मुझे लग रहा है कि ये अभी भी थोड़ा बहुत करेक्शन आ सकता है, बट 7,500 के करीब अगर आता है तो बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी रहेगी बाय के लिए। तो मैं वेट करूंगा, अगर वहां पे आता है तो बाय कर सकते हैं 7,800 के टारगेट के लिए और स्टॉप लॉस रख सकते हैं 7,350 का। तो थोड़ा वेट कीजिए 7,500 के लिए, वहां पे बाय कर सकते हैं।
हल्दी पर क्या व्यू है आपका?
अ, जी हल्दी में भी हमने देखा कि प्राइस से काफ़ी करेक्शन आ चुका है। अभी भी मुझे लग रहा है कि ये जो प्राइस है काफ़ी अट्रैक्टिव है, कि इस बार जो सप्लाई है बहुत कम है, तो I think जो करेक्शन जो हुआ है वो एक गुड अपॉर्चुनिटी है। तो करंट मार्केट प्राइस से ही बाय कर सकते हैं। ऊपर का टारगेट रख सकते हैं 18,500 का और नीचे का स्टॉप लॉस रख सकते हैं 17,000 का। तो करंट मार्केट प्राइस से भी बाय कर सकते हैं।
ठीक है। वहीं ग्वारगम और ग्वार सीड की बात कर रहे हैं तो निचले स्तरों से हल्की खरीदारी, लेकिन एक दायरे में कारोबार हो रहा है। कोई ट्रेड लेना चाहिए यहाँ पर भाविक जी, ग्वारगम ग्वार सीड में कहीं पर?
I think Goa seed में बाय कर सकते हैं, वापिस सपोर्ट जोन के करीब आ चुका है। तो करंट मार्केट प्राइस से ही मैं लॉन्ग के रिकमेंडेशन करूंगा 5250 के टारगेट के लिए और नीचे का स्टॉप लॉस रहेगा 5100 का। तो गुआर सीड और गुआर गम में गुआर सीड मेरी पिक रहेगी आज के दिन।
ओके, चलिए ये है सलाह तमाम एग्री कमोडिटीज़ पर। अब थोड़ा नॉन एग्री कमोडिटी पर भी चर्चा कर ले कर लेते हैं। और जो अपडेट अभी करंट आ रहे हैं उसमें सोने चांदी में आ, थोड़ा सपाट शुरुआत देखने को मिल रही है। नेचुरल गैस एक परसेंट ऊपर है। क्रूड ऑयल की बात करें तो हल्की कमजोरी के साथ यहाँ पर शुरुआत हो रही है। गोल्ड और सिल्वर में भावी जी क्या व्यू आपका बन रहा है, क्योंकि अभी देर रात फेडरल रिजर्व की बैठक का फैसला भी आ जाएगा, उसके पहले हम देख रहे हैं सोने की कीमतों में थोड़ी नरमी भी आई है। यहाँ से चाल कैसे रह सकती है, क्योंकि अब ब्याज दरों में जो कटौती की बात है वो कहीं ना कहीं उसकी संभावना बहुत ही कम होती जा रही है। ऐसे में आने वाले समय में सोने और चांदी की चाल पर आपका व्यू क्या बन रहा है और कैसे ट्रेड लें?
अ, देखिए, आज के दिन अगर इंट्राडे पर्पस है तो बाय कर सकते हैं, बट कैरी फॉरवर्ड नहीं करना चाहिए क्योंकि एफओएमसी की मीट है, डॉट प्लान भी पता चलेगा। तो आई थिंक कल हमें ज़्यादा बेहतर प- पता चलेगा। बट आज के दिन अगर किसी को ट्रेड लेना है तो अभी भी मुझे लग रहा है कि बाय डिप्स की स्ट्रेटेजी रखनी चाहिए क्योंकि ज़्यादा सेलिंग प्रेशर दिख नहीं रहा। रुपए में भी देखे तो कमजोरी है, जो एमसीएक्स में थोड़ा सपोर्ट दे रहा है। तो गोल्ड अराउंड 65,500 के करीब आता है तो बाय कर सकते हैं 65,850 के टारगेट के लिए और स्टॉप लॉस रख सकते हैं 65,400 का। और चांदी की बात करें तो चांदी भी देखे तो 75,000 का एक सपोर्ट बन चुका है, उसके नीचे भी नहीं जा रही है, तो वहीं आसपास ही बाय करने के लिए रिकमेंडेशन है 75,750 के टारगेट के लिए और स्टॉप लॉस रख सकते हैं 74,500 का।
हम्म कच्चा तेल भावी जी चार महीने के ऊपरी स्तर पर पहुंच चुका है, हालांकि अभी शुरुआती संकेत थोड़े नरमी के हैं, तो आज के लिए कैसे ट्रेड लें क्रूड में?
हाँ, देखिए, हल्की प्रॉफिट बुकिंग कल हमने देखने को मिली थी, बट अभी भी अगर फंडामेंटल्स देखें काफ़ी स्ट्रांग है। स- अ, सभी जो फैक्टर्स दिख रहे हैं वो दिख रहे हैं कि आगे जाके भी ब्रेंट 86 से 87 डॉलर्स के करीब आ सकता है। तो आज के दिन भी अगर कोई करेक्शन आता है 60-20 के करीब कच्चे तेल में तो बाय कर सकते हैं 6900 के टारगेट के लिए और स्टॉप लॉस रख सकते हैं 6770 का।
और बेस मेटल्स में क्या राय होगी आपकी?
बेस मेटल्स में कॉपर मुझे अच्छा लग रहा है। देखिए, कॉपर में एक अच्छा ब्रेकआउट आ चुका है 750 के ऊपर और सस्टेन भी कर रहा है, तो आज के दिन 755 पे मैं बाय की रिकमेंडेशन दूंगा 760 के टारगेट के लिए और स्टॉप लॉस रहेगा 752 का।
ठीक है, तो कॉपर में खरीदारी करने की सलाह। कच्चे तेल में भी आप तेजी करके चल सकते हैं 6900 के लक्ष्य के लिए। गोल्ड और सिल्वर में भी तेजी करने की राय भाविक जी की तरफ से। Bhavik ji, thank you so much आपका समय देने के लिए, तमाम कमोडिटीज पर अपनी रणनीति भी सुझाने के लिए। तो कमोडिटी अपडेट में फिलहाल इतना ही। एक छोटे से ब्रेक के लिए हम यहाँ पर रुकेंगे। ब्रेक के बाद बाजार पर चर्चा आगे भी जारी रहेगी।